सिरी गड़ेस को पहले सुमरों फिर सारा दिखा करके ध्यान संतों में हैं संत निराले करती हूँ उनका गुड़गान संजो आलहा गाक बताए दादा कैसे हुए महान उनकी लावनकी गाथा प्रेमे पूरवक करे बखान ए दादा धूनी वाले हैं कि ये हजारों का कल्यान मरे हूँ को कर दिये जीवित दिये सेकड़ों जीवन दान देश बेदेश में भगते हैं तने जिनका नहीं कोई अनुमान रिशी मुनी संतों की भूमी कहलाता है हिंदोस्तान रिशी मुनी संतों की भूमी रिशी मुनी संतों की भूमी कहलाता है हिंदोस्तान चोविस घंटे जलती धूनी धूनी है इनका दरवार धूनी से हर दिन दुखी का दादा जी करते उपचार साधार अले धूनी नहीं है किस धूनी में है चमतकार बूढे बच्चे जबान भी तो करते दादा की जैकार ना मुम्किन को करते मुम्किन जिनके नाम का बड़ा प्रचार जापकर बेद हकीम हजारों माने चुके थे जिस्ते हार वो रोगी भी जीवन पाए ठीक हुए लाखों बीमार धूनी वाले दादा जी की लीला प्यारी अप्रमपार धूनी वाले दादा जी की अप्रमपार धूनी वाले दादा जी की लीला नारी अप्रमपार एमपी में हे नगर खंडवार जहां प्रमपार धादा का दरवार जहां रोज दर्सन करने को दिन भर रहती भील अपार धादा जी के नाम खंडवार आज बना है पावन धाम आती है जब गुरु पूनवा सज जाता है नगर तमाम एसी रीत कही ना होगी यहां जो रहता है इंतिजाम सारा नगर लगे सेवाम खास आदमी होया याम खाना चाए नास्ता देते नहीं किसी से लेते दाम मोटर याटो रिक्सा वाले फिरी में सब को लाए जाए मोटर याटो रिक्सा वाले मोटर याटो रिक्सा वाले फिरी में सब को लाए जाए बस स्टेंड होया ये स्टेशन सब को मंदिर तक पहुचाए हर आने जाने वालों की सेवा में सारे जुट जाए हिंदू हो चाहे मुसलिम हो दादा रंग में रंग कहा दादा जी की है ये किरपा सेवा सम्मेदी ओ जगाए पाँच दिनों तक मेला लेकिन तीन दिनों तक मुप्त खिलाए भिन भिन देते परता दी बैठा कर भोजन करवाए देस बिदेस सलोग हजारो दादा के मेला में आए भीड रही लाखों की निस दिन दिक्का ते कोई कही न आए भीड रही लाखों की निस दिन भीड रही लाखों की निस दिन दिक्का ते कोई कही न आए मन्दिर में है अजब न जा रहा जो देखे वो अचरा जिखाए भक्ती का माहौल सोहाना दादा की जेकार लगाए देस का ये पहला तीरत है जहान कोई लूटे कहा आए लोग यहां बाहर बालों से आदार का रखते देओ हार होटल याटो मोटर वाले या हो कोई दुकान दार प्रेम भावना सब से रखते सब को देते आदार प्यार यहां सभी ती वाले भी तो धरमक ना करते बेवपार इसलिए जग में जाहर है खंड बकाता दारवार इसलिए जग में जाहर है इसलिए जग में जाहर है खंड बकाता दारवार कैसे बनी समाधीन की यहां खंड बा कैसे यहां धूनी कैसे यहां जगाए सारी गाथा तुम्हें सुना इस भूमी से दादा जी की थी पहले से दिल में चाहर जो मन में आताबो करते किसी की ना करते परवाई आज जहां पर बना है मंदर पहले थी पगडंडी राए सन उन्नी सो तीस कपावन रहा दिसंबर का भूमाई धन्र कर दिये इस भूमी को लिये समाधी जब से आप धरम का रोज बरस्ता अमर्त दादा जी का है परता आप धरम का रोज बरस्ता अमर्त धरम का रोज बरस्ता अमर्त दादा जी का है परता दादा जी के नाम यने को दादा जी के जितने रूप साधा रड़ ये रूप नहीं है सभी रूप है ब्रह्म है सरूप कही पिकश्ने नंदे बने हैं कही राम फल बन के आए मारे वाका ठट है साथ संत मुनी घट घट की लाए सती अथारा में बत लाए गोरी संकर संत महान चले मंडिली सात में जिनके करे नर्वदा जी का ध्यान साथ बरस की छोटी उमर का इनको मिला बालक नादान हुआ मंडिली में बोसा मिले बालक में था अदवोद ग्यान हुआ मंडिली में बोसा मिले हुआ मंडिली में बोसा मिल बालक में था अदवोद ग्यान तिरगुण ग्यानी गोरी संकर उस बालाग को लिए थे जान के सब नामक था बालक को केस बनंद दिये पेचान यही केस बनंद है दादा जिनके अलग अलग उपकार अपनी धूनी से जो करते गुरलब से दूरलब उपचार धूनी वाले दादा जी की सुनिये जीवन गाथा खास साई खेडा गाउं में निका सब से खास रहा इतिहास जिला है नर सिंग पुर एमपी में गाडर वारा नंगर कहाई गाडर वारा से कुछ चलके साई खेडा गाउं में आए गाडर वारा से कुछ चलके गाडर वारा से कुछ चल के साई खेडा गाओं में आए साई खेडा में दादा जी तीस साल रहे हैं लगतार इसी गाओं में दादा आए नए रूप में चोथी बार जंगल था खाडोन नाम का एक गाओं सिरसिरी के पास दादा मिल पर गद की खोह में तन पर दीमकूर थी घास पेर के एक अंगूठा से भी निकल रही थी खून की धार काल नांग के मोह में अंगूठा जरवाहे ने लिया नहार गाओं के मुख्या को बत लाया मुख्या हुए जाने तैयार गाओं के मुख्या पटेल जी थे सिरसिरी गाओं के माल गुजार गाओं के मुख्या पटेल जी थे गाओं के मुख्या पटेल जी थे सिरसिरी गाओं के माल गुजार दीमत उनके तन से हटा कर करवाया बढ़ियने सिनान नहीं चेतना थी दादा में जय योगी हो अंतर ध्यान में भी उनको याद नहीं था किया नाग में लहू लुहान सापन उनको काटा लेकिन हुआ नहीं कोई नुकसान सिरसिरी में कुछ साल गुजारे पिये साई खेड़ा प्रस्तान ए उननीस तो एक की बात है अब तो दादा हुए जवान बालापन में मिले थे दादा घना था जंगल गोवी अभान रूप है असली क्या दादा का नहीं किसी को है अनुमान रूप है असली क्या दादा का रूप है असली क्या दादा का नहीं किसी को है अनुमान साई खेडा में दादा में काटे सब के दुख जन जाल बने हजारों एसे किस्ते सारे किस्ते लगे कमाल अंगरे जोने जिनके आगे माथा जोका दिया ततकाल अंगरे जी सस्ता कावो तो मार रहे पे खूब वो माल दादा पर संदेहे करते गाडर वारा के कुछ लोग साई खेला जाके बोले दादा तुम करते हो धोंग दब दादाने सब के आगे पारा पिया पचास गिराम दादा बोले में संकर हूँ बुरा नहीं होगा परिलाम दादा बोले में संकर हूँ दादा बोले में संकर हो पुरा नहीं होगा परिणाम सिविनी चपारा से आया था एक भक्त दादा दरवार सोला सत्रा दिन से जिसका रुका यहाँ पूरा परिवार तभी अचानक एक रात को दादा उसको लिये पुकार उसी भक्त से पानी मगाए बहती दुधी नदी की धार उस जल को धूनी में उडे ले रात में उसको दिया निकार भक्त वो कोई और नहीं था अपने गाओं का बाल गुजार हका बका रह गया वो तो बोरा किये दादा वे ओहार दूसरे दिन जब पहुचा घर वो मचा गाओं में हाँ हाँ कार दूसरे दिन जब पहुचा घरबु मचा गाओं में हाँ हाँ कार जल गया पूरा गाओं आग से बचा था सेवक का घरबु आर इतनी दूर से आग बुझा दी एसा कर देती चमतकार धूनी एसी चमतकार रिड़ी मौते भी जिस से जाती हार इस धूनी में आग जो जलती वो अगनी है ब्रह्म है सरूप दादाजी का रूप दिगंबर कहलाए संकर का रूप अपने तपसे ही दादा ने अगनी को था लिया जला तभी से धूनी जले निरंतर अंध्यारा को रही मिटा दादाजी का काला कंबल मन से माया देओ मिटा दादाजी का काला कंबल दादाजी का काला कंबल मन से माया देओ मिटाज दंडा एक पास में रखते ए दंडा जिसको पड़ जा इस दंडा से चोट न लगती दंडा देता आसिरवाद दादाजी की तिकाल चत्नी कहलाती है महा प्रसाद लालच मोह विकार मिटाए देती है मुकपी का स्वाद जिसको ए परसाद मिला है उसका हुआ जीवन आवाद कहीं भटक ना पड़ा ना उसको फिर दादा दरवार के बाद हर व्यक्ती के जन्म जन्म के भुख संकट सारे मिट जाँ इसलिए तो इस चोखट परे मिस दिन लोग हजारों आ इसलिए तो इस चोखट परे इसलिए तो इस चोखट परे निस दिन लोग हजारों आए एक हकीकत और बता दें सुनके जिस होंगे हैरान पंड तिरा में नरायन का नाती जबलपूर जिन का इस थान इस नाती की भीमारी से घर के लोग रहे परसान चार साल का नाती लेकर साई खेडा की प्रस्तान गाडरवारा जाते जाते इस बच्चे में बची न जान अद चेतन बच्चे को लेकर पहुच गई दादा दरवार दादा में फिर उस बच्चे को धूनी में जो दिया था डार कपड़े जल गए थे बालक के बच्चा रोकर खर गुहार कपड़े जल गए थे बालक के कपड़े जल गए थे बालक के बच्चा रोकर कर गुहार नाओ जीवन पाया बच्चे न बड़ा हुआ तो बना महान गिरजा नंदन दुबे नाम है जिनको जाने हिंदुल्तान हिंदी अधिवेसन में ये तो गए बिलायत पीनवार सारा खर्चा उठा रही थी अपने भारत की सरकार दुनिया भर में नाम कमाया नगर खंडवा का कलकार पेड़ा खिलाया था दादाने नाम हुसकक सोर कुमार सरन में जो दादा की आए हो जाता वनिका वो धार दादा के सब नंद हमारे सिवसंकर के है अबतार दादा के सब नंद हमारे दादा के सब नंद हमारे सिवसंकर के है अबतार खंडवा में दो दादा जी है छोटे दादा जो कहला छोटे दादा के से कहाए इनका भी इतिहास बताए नाम गाओ का हे डिडवाना राज कहाए राजिस्तान भवरी लाल नाम था इनका अपने घर के जो धनवान मात पिता का निधन हो गया एक बहनती हुआ बिवाय काई सालों तक रही गाम मन में थी सद गुरू की चाए छे सालों तक भटक रही थे दूण रहे थे सही मुकाम कही रेल में किसी ने इनको कही रेल में किसी ने इनको कही रेल में किसी ने इनको बतला या दादा का नाम बाबाई इस्टे सन से पेदल पहुचे साई खेडा धाम दादा जी ने जाचा परखा फिर से वक्ता लिया बनाए सन 1916-17 परस किये तो बात कहा इनकी अठारा साल उमर थी प्याग तपस्या में लग जाए नाम करण के बाद में तो हरी हरा जी नंद कहा आए आगे चल कर हरी हरा जी हरी हर दादा बोले जाए इनकी भी वही बनी समाधी छोटे दादा जिन का नाम स्रधा प्रेम लगन भगती से इनको भी कर लो पर नाम स्रधा प्रेम लगन भगती से स्रधा प्रेम लगन भगती से इनको भी कर लो पर नाम अद भुद भरा न जारा देखो भगतो रोज सबेरे साम सारी टेंसन मिट जाती है मिलता है मन को आराम धूनी वाले का ये परिसर बड़ा ही सुन्दर और विसाल रोते रोते आने वाले लोटते हैं हों के खुस हाल तिकल चटनी दादा जी की देती सारे दोस निकाल इस धूनी के बड़े करिश में भूनी के हैं बड़े कमाल जो करिके बिस रास है आते निर्धन होते माला माल उपकारों की बात करें क्या बाजोंने भी पाए लाल उपकारों की बात करें क्या उपकारों की बात करें क्या बाजोंने भी पाए लाल सुन्दर प्यारा नगर खंडवा यही पतल जा मा का धा मनों का मिना पूरड होती मा का बावन ऐसा नाम नहीं आए तो आकर देखो धूनी वाले के दर्वार ए एसा दर्वार है प्यारा पोत जहां सपने साकार अलग अलग रूपों में दादा आते हैं लेकर अबितार कहीं पे पगला नंद बने हैं कहीं बने छोटे सरकार लिखान रंजन सेन ने आला दादा जी का जीवन सार प्रेम से संजो बगहे लिगाए दादा जी की जै जै कार प्रेम से संजो बगहे लिगाए